नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SSC solutions with Anuj पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम डेली SSC CGL के पेपर सोल्व करते हैं। आज हम करेंगे SSC CGL 2022 की शिफ्ट फर्स्ट का 2 दिसंबर की जो सेकंड शिफ्ट था उसका पेपर आज हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले की शिफ्ट हमने डिस्कस कर ली है, अगर किसी ने वीडियो नहीं देखी है तो वो जाके वीडियो प्लेलिस्ट में देख सकता है या हमारे चैनल पर जाके देख सकता है। और अगर किसी को कोई डाउट आता है क्वेश्चन में तो हमारा TELEGRAM CHANNEL है SSC SOLUTIONS WITH ANUJ, आप वहां जाकर अपने डाउट से पूछ सकते हैं। देखो भाई, पहला क्वेश्चन कहता है in a general election between two candidates, एक इलेक्शन की बात की गई है दो कैंडिडेट के बीच की। The defeated candidate secured 42% of the valid votes polled. जो डिफीटेड कैंडिडेट है उसको 42% वोट मिले हैं वैलिड वोट्स का, and lost by the election by इतना वोट्स। देखो एक तो उसको 42% वोट मिले और वो कितने वोटों से आ रहा, 768400 इतने वोटों से वो हार गया है। इफ बयासी पाँच सौ साठ वोट्स वर डिक्लेयर्ड इनवैलिड और 20% peoples did not cast their vote, then the valid votes were what percentage of the rounded. देखो कहने का मतलब क्या है, देखो बच्चों सबसे पहली चीज़ हमने माननी होती है, हमने मान लिया हमारे पास क्या थे, 100% टोटल वोट्स थे। उसने क्या बोला, 20% लोगों ने क्या किया, वोट दिया ही नहीं, तो 20% ने वोट नहीं दिया, ठीक है, तो वोट कितनों ने दिया होगा, 80% ने दिया होगा। देखो इसने क्या बोला, टोटल वोट्स मान लिए मैंने 100%, पहले समझ लो बाद में इसको सोल्व करके दिखाएंगे। उसने बोला कि 20% ने वोट दिया ही नहीं, तो ठीक है 20% ने वोट नहीं दिया, हमने अलग निकाल लिए कि इन 20% ने वोट नहीं दिया, और उसको कितना मिला, उसको 42% मिला। हारने वाले को कितना मिला, 42%, ये किसको मिला, लूज़र को मिला। तो जीतने वाले को कितना मिलेगा, जीतने वाले को कितना मिलेगा, उसको मिलेगा भाई 58%, ठीक है। जब भी तो हमारे पास टोटल 100% होगा भाई। इतनी सी बात समझी कि 100% में से अगर हारने वाले को 42% मिला है तो जीतने वाले को कितना मिलेगा, 58% मिलेगा, ठीक है। और इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस है 16%, ठीक है। बीच का डिफरेंस कितना है, 16%, मतलब वो इतने वोटों से हारा है तो 16% वोटों से हारा है तो 16% किसके बराबर हो जाएगा, six seven six eight four double zero के बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन कहता क्या है, इसको सोल्व कैसे करेंगे। देखो भाई, अब देखो उसने बोला 20% पीपल ने वोट डाला ही नहीं। 20% होता है बच्चों हमारा, 20% कितना होता है, 20% होता है हमारा 1/5, ठीक है। 20% कितना होता है, 1/5। अगर मान लो मेरे पास टोटल वोट 5 हैं और एक ने डाला नहीं तो वोट कितने होंगे हमारे पास, 4/5। तो हमने मान लिया 4/5 एक्स, चार बटे चार एक्स बटे पाँच ने वोट डाला और वो कितने वोटों से हारा, वो हारा eight two five six zero. इसको माइनस कर देंगे और इसको किसके बराबर, इसका सोलह परसेंट निकाल लेंगे, ठीक है। इसका जब सोलह परसेंट निकालेंगे, क्योंकि डिफरेंस कितना आया था हमारे पास, सोलह परसेंट आया था, जब इसका सोलह परसेंट निकालेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास, देखो, और ये किसके बराबर होगा, ये हमारा बराबर होगा इसके बराबर, क्योंकि वो इतने वोटों से हारा है। देख लीजिए एक बार फिर समझ लीजिए, बीस परसेंट ने वोट नहीं डाला, मतलब चार बटे पाँच एक्स ने वोट डाला है, ठीक है। वोट डालने के बाद इतने वोट्स जो हैं वो इनवैलिड डिक्लेयर हो गए, मतलब ये वोट इनवैलिड डिक्लेयर हो गए। और अगर मैं इसका सोलह परसेंट निकाल देता हूँ तो ये किसके बराबर होगा, इसी के बराबर तो होगा, क्योंकि वो सोलह परसेंट से हारा है और वो कितनी वोटों से आ रहा है, इतनी वोटों से आ रहा है, तो ये इसके बराबर हो जाएगा। इसमें से अगर हम इसको सोल्व करेंगे तो आ जाएगा हमारा फोर एक्स बटे पाँच, ये उस तरफ जाके क्या हो जाएगा seven six eight four double zero, ऊपर चला जाएगा सौ बटे सोलह, और इसको उधर जाके प्लस कर देंगे तो हमारे पास x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, x की वैल्यू आ जाएगी one two two one two six five, ये आ जाएगी हमारे पास x की वैल्यू, ठीक है। टोटल वोट्स आ गई हमारे पास इतनी। उसने पूछा है कि इनवैलिड वोट्स का कितना परसेंट है, इनवैलिड वोट कितनी थी, बयासी पाँच सौ साठ थी, इसके बटे में कर देंगे one two two one two six five और गुणा में सौ कर देंगे तो ये आ जाएगा छः पॉइंट आठ, हमारा सही आंसर आ जाएगा। देखो बच्चों, थोड़ा लेंदी क्वेश्चन दिया था ssc ने, तो ऐसे क्वेश्चंस को सबसे लास्ट में करने में फ़ायदा रहता है, बेटर रहता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है if the side of an equilateral triangle. देखो एक इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है, जिसकी तीनों साइड इक्वल हों और जो तीनों एंगल हैं वो हमारे कितने के हों, साठ डिग्री के हों। हमसे एरिया पूछा गया है तो इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया होता है root three by four A square. Simple सा क्वेश्चन था, तो root three by four A square, A कितना दे रखा है चौबीस, चौबीस इंटू चौबीस, तो ये आ जाएगा चार छिक चौबीस और चौबीस का कितना आ जाएगा एक सौ चौवालीस रूट तीन हमारा सही आंसर आ जाएगा। जो पिछला क्वेश्चन टाइम लेगा वो टाइम यहाँ पे आराम से हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये जल्दी हो जाएगा। उसके बाद है which substance is are the most used in terms of quantity in all drugs. तो कौन सा सबसे ज़्यादा यूज़ हुआ है आप देख लीजिए। अगर मैं बात करूं इसकी, ये चार और ये छः, कितना यूज़ हुआ है दस, और ये कितना हमारे पास तीन, ये हो जाएगा हमारे पास तेरह, ठीक है। सॉरी, उसने P one P two P three पूछा है, तो इसमें से ऑप्शन देख लीजिए। पहले पी थ्री चेक कर लेते हैं, ये आ जाएगा हमारे पास चार और ये आ जाएगा पाँच, पाँच और चार नौ, नौ और तीन बारह, बारह और ये चार तेरह, तो पी थ्री आ जाएगा अपने पास तेरह, ठीक है। अगर मैं बात करूं हमारे दूसरे की पी टू की, तो पी टू कितने आ जाएगा हमारे पास, पी टू आ जाएगा हमारे पास पाँच दस पंद्रह और पी वन आ जाएगा हमारे पास अठारह, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, पी वन, पी वन हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आता है अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कहता है find the weighted arithmetic mean of the first n natural numbers. देखो फर्स्ट एन नेचुरल नंबर है, <clears throat> इनका सम क्या होता है, सम होता है n into n plus one two n plus one by six. ये हमारा क्या होता है, सम होता है एन नेचुरल नंबर्स का। अर्थमेटिक मीन ये डिवाइड हो जाएगा n into n plus one by two से, ठीक है। ये चला जाएगा दो तिया छः, n into n plus one, तो हमारे पास आ जाएगा two n plus one by three, ठीक है। क्या आ जाएगा, two n plus one by three क्या आ जाएगा हमारे पास, अर्थमेटिक मीन आ जाएगा। अर्थमेटिक मीन का फॉर्मूला देख लीजिए। अर्थमेटिक मीन क्या होता है, ये होता है W one X one plus W two X two, ऐसे डब्ल्यू एन एक्स एन तक चला जाता है और नीचे आ जाता है W one plus W two plus W का थ्री। ये याद रखने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल से अर्थमेटिक मीन का फॉर्मूला होता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच कहता है एक डिस्ट्रिक्ट है जिसमें दस लाख एक लाख चौबीस हज़ार जो है इनहेबिटेंट्स हैं। If the population increases at the rate of ढाई परसेंट पर एनम, तो हमें बताना है at the end of three years. देखो ढाई परसेंट, ढाई परसेंट कितना होता है, ढाई परसेंट को लिख लीजिए दो सही एक बटा दो, दो पाँच बटा दो, इसको कर लीजिए एक बटा सौ परसेंट से, ये आ जाएगा हमारे पास एक बटा चालीस। मतलब पहले इनकम कितनी थी, one zero two four triple zero, तो ये क्या हुई है, इंक्रीज हुई है, मतलब चालीस से एक बढ़ी है, इकतालीस बटे चालीस, तीन बार बढ़ी है तो इकतालीस बटे चालीस और गुणा में इकतालीस बटे चालीस, ठीक है। एक दो तीन, एक दो तीन, उससे चार से काट लीजिए इसको, ये आ जाएगा चार दूनी आठ, ठीक है, दो दो चार पंजे बीस और चार छः चौबीस, फिर ये चार चौक सोलह, सोलह का स्क्वायर कितना हो जाता है दो सौ छप्पन, यूनिट डिजिट आएगा छः, ये दो तो कट गए, सोल्व कर लीजिए, ऑप्शन नंबर सेकंड आपका सही आंसर आ जाएगा। आज की शिफ्ट का पेपर देख लो कितना लेंथी पड़ रहा है, ठीक है, <clears throat> आसान है पर थोड़ा कैलकुलेटिव है। उसके बाद बोला है A takes twice as much as time as B, तो ए बटा बी कितना हो जाएगा। देखो बच्चों अगर बी एक टाइम लेता है तो ए कितना लेता है, ट्वाइस टाइम लेता है, दो लेता है। उसके बाद है and thrice as much time as C, sorry इसको ऐसे कर लेते हैं, तीन है ना, तो जब भी तीन आए तो ऐसे लिख लिया करो ए बी सी। अगर बी एक टाइम लेता है तो ये डबल लेता है और ये जो है थ्राइस लेता है एज मच एज सी, अगर सी एक लेगा तो ये तीन लेगा। हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले ए कॉमन है तो ए को इक्वल कर लेते हैं, इसको गुणा कर देते हैं तीन से और इसको गुणा कर लेते हैं दो से, ये आ जाएगा तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, ये आ जाएगा तीन दूनी छः, दो एकम दो, तो ए बी सी कितना आ जाएगा हमारे पास सिक्स थ्री और टू, ठीक है। ये क्या आ गया हमारे पास, ये आ गया हमारे पास टाइम, ठीक है, ये क्या आ गया हमारे पास टाइम आ गया।
Working together they can complete the work in eight days. ये टाइम है तो एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम ले लेंगे छः तो एफिशिएंसी हो जाएगी छः एकम छः, तीन दूनी छः, दो तिया छः। हमारे पास एफिशिएंसी क्या होगी, एफिशिएंसी होगी एक दो तीन, ए बी की, ए की एक, बी की दो और सी की तीन। ठीक है, तीनों मिलकर आठ दिन में किसी काम को पूरा करते हैं, तीन दो पाँच और एक छः, तो काम कितना हो गया आठ छिक अड़तालीस। टोटल वर्क आ गया हमारे पास फोर्टी एट। और इसने पूछा है ए अकेला, ए बी सी अकेला अकेला, तो फोर्टी एट बटे एक करेंगे तो फोर्टी एट ए का, फोर्टी एट बटे दो करेंगे तो चौबीस बी का, और फोर्टी एट बटे तीन करेंगे तो सोलह सी का। ऑप्शन नंबर चार हमारा सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार। देखो हमने करना क्या था, इसने हमें टाइम का रेशो दे दिया था, टाइम का रेशो दे दिया था तो एफिशिएंसी का रेशो क्या हो जाएगा, उसका टाइम वाले का एलसीएम ले लेंगे और हम एफिशिएंसी निकाल लेंगे, क्योंकि काम पूरा जब ही तो करेंगे जब वो एफिशिएंसी से करेंगे, हमें एफिशिएंसी उसकी पता होगी। ठीक है, उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात कहता है एक्स प्लस, देखो इसको अगर सोल्व करें ये आएगा हमारे पास x square plus y square upon x, हमें इसकी वैल्यू पाँच दे रखी है और हमें इसकी वैल्यू निकालनी है। ठीक है, तो देखो ये क्या दे रखा है, x square plus y square plus two x हमें दे रखा है। ठीक है, क्या दे रखा है, x square plus y square plus two x. हम क्या करते हैं, इसको सोल्व कर लेते हैं। कैसे, ये क्या आएगा मेरे पास, अगर मैं सोल्व करूंगा तो वाई स्क्वायर अपॉन एक्स ये आ जाएगा फाइव माइनस एक्स। ठीक है, एक्स को उस तरफ ले जाता हूँ तो वाई स्क्वायर की वैल्यू आ गई पाँच माइनस एक्स, यहाँ पे एक्स आ जाएगा तो five x minus x square मेरे पास क्या आ गया, वाई स्क्वायर की वैल्यू आ गई। ठीक है, जब मेरे पास वाई स्क्वायर की वैल्यू आ गई इतनी, या तो आप इस तरीके से कर लीजिए ना, तो इसका एक बढ़िया मेथड क्या है, बढ़िया मेथड ये है, देखो इसको लिख लो x square plus two x plus y square upon x cube, और ये क्या दे रखा है, पाँच एक्स स्क्वायर दे रखा है। देखो इसको सोल्व कैसे करेंगे, मैं कहता हूँ यहाँ पे x square plus two x plus का वाई स्क्वायर लिख लिया, नीचे क्या कर लो, एक्स कॉमन ले लो। अगर एक्स कॉमन ले लूँगा तो मेरे पास आ गया एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स। ठीक है, क्या आ गया मेरे पास, एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स। अब इसको कैसे लिखेंगे, x square plus two x, x से डिवाइड कर दूं तो मेरे पास आ जाएगा एक्स प्लस टू। ठीक है, और ये कितना आ जाएगा, वाई स्क्वायर अपॉन एक्स। ठीक है, मैंने एक्स से डिवाइड कर दिया और नीचे क्या आ गया, एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स, क्योंकि यहाँ भी एक्स से करूँगा और यहाँ भी एक्स से करूँगा तो ये एक्स कट जाएगा, हमारे पास ये आ जाएगा। अब देखो x square plus two x plus two plus y square by जितना, इसको क्या लिख सकते हैं, ये पाँच है तो इसको लिख सकते हैं दो प्लस पाँच, अब अपॉन में माइनस का वाई स्क्वायर, और ये आ जाएगा माइनस का सात बटे वाई स्क्वायर, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कैंसिल, हमारे पास आ जाएगा सात अपॉन वाई स्क्वायर। ठीक है, ये क्या है, पाँच और दो सात, ये आ जाएगा सात अपॉन वाई स्क्वायर। ठीक है, अगर बेसिक मेथड है तो बेसिक मेथड देख लो, वो थोड़ा लेंथी पड़ेगा। जैसे पहले बता रहा था, यहाँ से वाई स्क्वायर की वैल्यू क्या निकाली थी मैंने, वाई स्क्वायर की वैल्यू निकाली थी फाइव एक्स, ठीक है, क्या निकाली थी, five x minus x square, ठीक है, ये निकाली थी। अब क्या करेंगे, इसको एक्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये आ जाएगा मेरे पास एक्स वाई स्क्वायर, इधर आ जाएगा फाइव एक्स स्क्वायर और इधर आ जाएगा माइनस का एक्स की क्यूब, ठीक है। अब इस वैल्यू को इस एक्सप्रेशन में रख देते हैं, कैसे, ये था हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स प्लस का y square upon x cube minus five x square, ठीक है। देखो x square plus two x तो ठीक है हमारे पास, वाई स्क्वायर की वैल्यू क्या रखूंगा मैं, ये रखूंगा five x minus x square, ठीक है। देखो <clears throat> फिर ये आ जाएगा मेरे पास x square plus two x, y square की वैल्यू क्या रखेंगे हम, प्लस फाइव एक्स माइनस का एक्स स्क्वायर, और नीचे क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास माइनस का एक्स वाई का स्क्वायर, ठीक है। अब देखो पाँच और दो एक्स ये आ जाएगा सात एक्स, इससे ये कट जाएगा, नीचे क्या आ जाएगा माइनस का एक्स और वाई स्क्वायर, एक्स से एक्स कट गया, हमारे पास आंसर आ गया माइनस सात बटे वाई स्क्वायर, ठीक है। ये थोड़ा लेंथी पेपर ही है सही में। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ कहता है डायमीटर दे रखा है हेमिस्फीयर का और वॉल्यूम पूछी गई है। वॉल्यूम क्या होती है हेमिस्फीयर की, two by three pi r cube, ठीक है। तो ये हो जाएगा दो बटे तीन, पाई की वैल्यू आ गई बाईस बटे सात और आर कितना हो जाएगा अट्ठाईस, अगर डायमीटर है तो आर हो जाएगा अट्ठाईस बटे दो, अट्ठाईस बटे दो गुणा में अट्ठाईस बटे दो। देखो वैसे तो क्वेश्चन सिंपल है, बिल्कुल एक ही मिनट का है, मिनट का भी नहीं है, जिस बच्चे को वॉल्यूम पता होगी उसके लिए आसान है, लेकिन कैलकुलेशन इतनी हो जाएगी। ऑप्शन नंबर ए, कैलकुलेशन देखो ये आ जाएगा चौदह, इसको काटोगे ये भी फोर्टीन, फिर ये भी फोर्टीन, अब इसको सोल्व करते फिर वो सात दूनी चौदह, अब इसको मल्टीप्लाई करके डिवाइड करो, तो ये थोड़ा कैलकुलेटिव ही पेपर है, ठीक है। उसके बाद ए प्लस बी की वैल्यू क्या दी गई है, पाँच दी गई है, और ए बी की वैल्यू कितनी दी गई है, ए बी की वैल्यू दी गई है हमें छः। तो हम क्या करेंगे, देखो A square plus B square, हमने क्या निकालना है, A square plus B square, A square plus B square को क्या लिख सकता हूँ मैं, इसको लिख सकता हूँ ए प्लस बी का होल स्क्वायर और माइनस का टू ए बी लिख सकता हूँ। तो ए प्लस बी कितना है पाँच, पाँच का स्क्वायर पच्चीस माइनस छः दूनी बारह, मेरे पास आ गया तेरह, और तेरह तिया क्या आ गया हमारे पास उनतालीस आ गया सही आंसर, ठीक है। उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस कहता है in triangle A B C, A B C हमें एक ट्रायंगल दे दिया गया, ट्रायंगल ए बी सी, जिसमें ए बी जो है वो ए सी के इक्वल दे दी, मतलब ये एंगल इस एंगल के इक्वल होगा, ठीक है। इसने बोला है A is the point on B C, कोई पॉइंट है O, O is the point on B C such that B O जो है वो इक्वल है ओ सी के, ठीक है। O D is the perpendicular to A B and O E, O D Is the perpendicular to A B and O E, मतलब एक ये है ओ डी और एक ये है ओ ई। देखो दोबारा बना देते हैं ट्रायंगल बढ़िया सा। ये एक ट्रायंगल दिया गया है, ठीक है। इसने बोला A B C, A B A C के इक्वल है, ये कोई पॉइंट है ओ, ये एक बार इस पे परपेंडिकुलर जाता है, एक बार इस पे, ये ई हो गया, ये डी हो गया, ये 90 डिग्री और ये 90 डिग्री, ठीक है। इसने यही चीज़ बोली। इसने क्या पूछा है, बी ओ डी, अगर ये हमारे पास 60 है तो हमें बताना है ए ओ ई, ए ओ ई मतलब इसकी वैल्यू बतानी है। देखो अब देखो इसने क्या कहा, ये वाला और ये वाला इक्वल क्यों होगा, क्योंकि ए बी जो है वो हमारा ए सी के इक्वल है, तो अगर ये एक्स है तो ये भी एक्स होगा, ठीक है। ये एक्स है, ये 60 है, ये 90 है, तो ये कितना आ गया हमारे पास, 30 आ गया। अब ये 30 आ गया तो ये भी हमारे पास 30 आ गया, ठीक है। अब ये 30, ये 30, तो ये पूरा कितना आ जाएगा हमारे पास, 120 आ जाएगा, ठीक है। अब ये 120 आ गया तो देखो ए ओ जो क्या है वो क्या है, बाइसेक्टर का मतलब ये भी 60 और ये भी 60। अब भाई साहब ये 60 ये 30, तो ये कितना हो गया, पूरा 90 होएगा। ये 60 ये 30, तो ये पूरा 90 ही तो बनेगा। अब 90 में से ये वाला तो 60 है, तो ये वाला कितना बच गया हमारे पास, 30 बच गया। 30 हमारा सही आंसर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 कहता है द रिडक्शन ऑफ 20% इन द प्राइस. बच्चों 20% होता है एक बटे पाँच, तो 5 से प्राइस कितना हुआ, 4 हुआ। राइस पर्सन टू ऑब्टेन 50 kilo more for rupees 500। देखो ये प्राइस का रिडक्शन है तो कंजप्शन का कितना हो जाएगा, 4 से 5, ठीक है। उल्टा हो जाता है प्राइस और कंजप्शन। उसने कहा कि अ पर्सन टू ऑब्टेन 50 किलो मोर, मतलब एक रेशो की वैल्यू कितनी है, 50 किलो, ठीक है। पहले कितना लाता था, 200 किलो लाता था, अब कितना लाता है, 250 किलो लाता है, तो मतलब 50 किलो फालतू लाता है। ओरिजिनल प्राइस पूछा है 450 बटे ढाई दो सौ कर दो, जीरो से जीरो चली गई, दो ढाई बीस, सॉरी पाँच से काट दो, पाँच चौक बीस, पाँच निम पैंतालीस, नौ बटे चार, दो पॉइंट पच्चीस हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखो दोबारा से बताता हूँ कैसे किया। उसने प्राइस में रिडक्शन किया 20% का, प्राइस में रिडक्शन हुआ 20% कितना होता है, एक बटे पाँच, मतलब पहले प्राइस 5 था, अब कितना हो गया 4। प्राइस कंजप्शन का क्या होता है हमेशा, अगर हमारा खर्चा कांस्टेंट हो, एक्सपेंडिचर कांस्टेंट हो, तो प्राइस इंटू कंजप्शन क्या होता है, एक्सपेंडिचर। खर्चा कांस्टेंट होना चाहिए तो प्राइस जो है वो क्या हो जाएगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाता है कंजप्शन के, ठीक है। तो ये हमारा 4 से 5 हो जाएगा। और इस एक रेशो की कमी से क्या हो गया, बढ़त के कारण वो 50 किलो ज़्यादा लाता है, मतलब एक 50 के बराबर है तो ये 200 के बराबर, और इसको 50 से करेंगे ये 250 के बराबर। कहने का मतलब है पहले 200 किलो सामान लाता था, अब 250 किलो लाता है, लेकिन लाता 450 में ही है। तो 450 रुपये में आप 200 किलो सामान लाओगे तो एक रुपये किलो मतलब ढाई रुपये किलो आपका वो हो जाएगा 2.25।
पच्चीस, ठीक है। उसके बाद कहता है the surface area of a cube. Surface area क्या होता है, six A square. Six A square की वैल्यू है आठ सौ चौंसठ, ए स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी छः एकम छः, छः चौक चौबीस, छः चौक चौबीस, ए की वैल्यू होगी बारह और वॉल्यूम होता है ए का क्यूब सत्रह सौ अट्ठाईस, आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आता है question number thirteen. Question number thirteen कहता है in a class of student the first student has two toffee. पहले स्टूडेंट के पास दो टॉफ़ी हैं, दूसरे स्टूडेंट के पास चार हैं, तीसरे के पास छः हैं, फिर अगले के पास आठ हैं, फिर ऐसे दस हैं, ऐसे करते करते पच्चीस स्टूडेंट हैं, ठीक है। हमें बताना है total number of toffees are divisible by. देखो भाई सीधा सा है, देखो कैसे, दो फिर चार फिर छः, ऐसे पच्चीस टर्म तक जाएंगे हम, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं, एस एन निकाल लेते हैं। एस एन क्या होता है, N by two A plus L कर लो, या two N two A into N minus one D कर लो, ठीक है, N minus one D, two A into N minus one D, ये सम का फॉर्मूला होता है। एन एथ टर्म मतलब एन कितने हमारे पास पच्चीस बटे दो, ये टू ए कितना हो जाएगा, फर्स्ट टर्म क्या है टू, तो two into two plus N कितना है, एन पच्चीस है, पच्चीस माइनस एक चौबीस, और डिस्टेंस कितने का है दो, चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस और चार बावन, तो पच्चीस बटे दो इंटू बावन कर लीजिए, ये आ जाएगा हमारे पास दो दूनी चार, दो छिक बारह, हमारे पास आ गया छः सौ पचास। अब छः सौ पचास सभी को पता है, या तो तेरह से डिवाइड होगा ये पाँच से, क्यों, क्योंकि तेरह पंजे कितना होता है पैंसठ, तो पाँच और तेरह हमारा सही आंसर आ जाएगा। सिर्फ एक फॉर्मूला लगाना था बच्चों, एस एन का क्या था, N by two two A plus N minus one into D, ठीक है। यहाँ पे एन क्या है हमारी नंबर ऑफ टर्म्स हैं जो कि पच्चीस टर्म है, ए क्या है हमारी फर्स्ट टर्म है जो कि पहले बच्चे के पास दो टॉफ़ी हैं, एन क्या है हमारी नंबर ऑफ टर्म्स है, और डी क्या होता है बच्चों, डी होता है हमारा कॉमन डिफरेंस। पहले के पास दो हैं, दूसरे के पास चार हैं, फिर छः हैं, तो कॉमन डिफरेंस कितने का हुआ, दो का, ठीक है। उसके बाद आता है a laptop is sold after a discount of पच्चीस percent, what is the mark price. देखो बच्चों पच्चीस परसेंट कितना होता है, पच्चीस परसेंट होता है एक बटे चार, ठीक है, पच्चीस चौके सौ होता है, देखो पच्चीस बटे सौ, तो पच्चीस परसेंट कितना होता है एक बटे चार, मतलब चार अगर माइस मार्क प्राइस है तो उसको एक डिस्काउंट दिया मतलब तीन, ठीक है। बेचा कितने में गया, मतलब तीन की वैल्यू है छः पाँच पाँच दो जीरो, चार की निकालनी है, देखो एक की कितनी हो जाएगी six five five two zero upon three, और चार की निकालनी है गुणा चार, तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, तीन निम सत्ताईस, तीन चौक बारह, जीरो, सोल्व कर दो, तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, ये आ गया पच्चीस, तीन अठे चौबीस, तीन दूनी छः, देखो दोबारा से कर लो, तीन दूनी छः, तीन एकम तीन दो पाँच, तीन अठ चौबीस, एक दो तीन चौक बारह और जीरो। सोल्व कर लो, जीरो चार चौक सोलह, आठ चौक बत्तीस और एक तैंतीस, तीन सौ साठ आएगा लास्ट में, छः सौ तीस, आठ सौ तीस, ये आ गया तीन सौ साठ, सतासी तीन सौ साठ, ठीक है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है what will be the least number which when doubled will be exactly divisible by पंद्रह, अठारह, पच्चीस एंड बत्तीस। ओहो देखो भाई, अब इसने क्या कहा है, सबसे पहले हमसे पूछा है एग्जैक्टली डिविजिबल बाय नंबर। सबसे पहले आप एलसीएम निकाल लो, पंद्रह का, अठारह का, पच्चीस का और बत्तीस का। ना तो ऑप्शन वाइज करना चाहिए, अगर प्रैक्टिस बढ़िया हो तो आप डायरेक्ट देख के छत्तीस सौ आंसर लगा देते। क्यों? क्योंकि छत्तीस सौ है जो वो इन तीनों सबसे डिवाइड है और इसका डबल करेंगे तो बहत्तर सौ आएगा। उसने लीस्ट नंबर पूछा है तो बहत्तर सौ तो हो नहीं सकता, ठीक है ना। तो सिंपल निकाल लो, इसको आप सोल्व करेंगे पाँच से कर लो, पाँच तीन पंद्रह, अठारह, पाँच पाँच पच्चीस और बत्तीस। इसको तीन से कर ले, तीन एकम तीन, तीन छिक अठारह, पाँच और ये बत्तीस। अब इसको दो से कर लो, ये सोलह दूनी बत्तीस, ये छः आ जाएगा, दो तिया छः, तो एलसीएम आ जाएगा अपने पास, कितना आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा इसका बहत्तर सौ। स्मॉलेस्ट डिविजिबल नंबर पूछा है तो बहत्तर सौ बटे दो कर लेंगे तो छत्तीस सौ हमारे पास सही आंसर आ जाएगा। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह कहता है distance covered by a train in इतना आवर्स इज इतना kilometre, speed of train. Distance क्या होता है बच्चों, डिस्टेंस होता है स्पीड इनटू टाइम, ठीक है। स्पीड कितनी है उसकी, स्पीड है एक सौ पच्चीस y cube minus one kilometre distance है, सॉरी ये तो, और कितने घंटे में, पाँच वाई माइनस एक में। अब जो बच्चा बढ़िया प्रैक्टिस करेगा वो इसको क्वेश्चन को डिस्टेंस का मानेगा ही नहीं, वो इसको मानेगा एल्जेब्रा का। एल्जेब्रा कैसे, देखो बच्चों मैं लिख सकता हूँ पाँच वाई का क्यूब माइनस एक का क्यूब, लिख सकता हूँ a cube minus b cube, नीचे क्या है ए माइनस बी, ठीक है, पाँच माइनस पाँच वाई माइनस एक। अब बच्चों मुझे ये बताओ a cube minus b cube का फॉर्मूला होता है ए माइनस बी, ठीक है, a square plus b square plus का ए बी, ठीक है। अब ए माइनस बी से तो ये कैंसिल हो गया, हमने निकालना ए स्क्वायर, पाँच वाई का स्क्वायर हमारे पास आ जाएगा पच्चीस वाई का स्क्वायर। देखो यहाँ पे माइनस है, ये कट गया, ये हो नहीं सकता, ऑप्शन नंबर फोर अपने पास आ गया, पच्चीस वाई का स्क्वायर एक का स्क्वायर प्लस ए बी पाँच वाई, ठीक है। इसको अलजेब्रा का क्वेश्चन मानने का, दोबारा फॉर्मूला अच्छे से बता देता हूँ क्या होता है, a cube minus b cube, ये बराबर होता है ए माइनस बी मल्टीप्लाई में a square plus b square plus का ए बी, ठीक है। अगर यही चीज़ हमसे पूछी जाए a cube plus b cube, तो ये बराबर होता है ए प्लस का बी मल्टीप्लाई में a square plus b square और माइनस ए बी, ठीक है। ये डिस्टेंस का नहीं अलजेब्रा का क्वेश्चन था, ठीक है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ। The side of a triangle are in ratio four, six और एट, तो ये ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल होगा। कैसे, देखो भाई अगर मैं बात करूं राइट एंगल ट्रायंगल के लिए क्या होता है, पाइथागोरस थ्योरम लगती है, A square plus B square बराबर सी स्क्वायर, ठीक है, तो राइट एंगल हो नहीं सकता। एक्यूट एंगल के लिए क्या होता है, जो हमारा ए का स्क्वायर है प्लस बी का स्क्वायर है वो बड़ा होना चाहिए सी का स्क्वायर से, ठीक है, और ये हमारा ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल होगा क्योंकि जो ए का स्क्वायर है, ए का स्क्वायर कितना आ जाएगा हमारे पास, चार का स्क्वायर सोलह, छः का स्क्वायर छत्तीस, ये छोटा होगा चौंसठ से, छः और छः बारह, बावन क्या है, चौंसठ से छोटा है, तो ये ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल हो जाएगा। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर अठारह, if the marks P, subject P के लिए नौ सौ है, subject P, if the maximum marks for subject P is नौ सौ, what percentage of marks are obtained by A in subject P. तो नौ सौ में से उसको कितने मिले हैं, डेढ़ सौ मिले हैं, तो डेढ़ सौ किसका, नौ सौ का, गुणा कर दो बच्चों सौ, दो जीरो से दो जीरो, तीन तिया नौ, तीन पंजे पंद्रह, जीरो, पचास बटे तीन होता है sixteen point six seven percentage, option number B, ठीक है। उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कहता है एक ट्रायंगल है A B C, right angle है बी पर, ठीक है, थोड़ा लेंथी है तो वीडियो लंबी जाएगी, आराम से देख लेना। ए बी सी ये बी पर है, ए बी सात है और A B minus B C की वैल्यू एक है, हमें बताना है वैल्यू ऑफ साइन सी। इसने क्या बोला, A B minus B C की वैल्यू क्या है, एक है, A C minus B C मतलब ए सी में से बी सी घटाऊंगा तो वैल्यू एक आएगी। तो पाइथागोरस थ्योरम लगा देते हैं। पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, ए बी स्क्वायर, ठीक है, क्या कहती है बच्चों, ए सी का जो स्क्वायर है वो किसके बराबर होता है, ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर होता है, ठीक है। लेकिन हमने क्या करना है, देखो हमने क्या करना है, हमने ए बी स्क्वायर, हमें ए बी पता है तो ए बी स्क्वायर निकाल लेते हैं। ए बी स्क्वायर कितना हो जाएगा, ए सी का स्क्वायर माइनस बी सी का square. A square minus B square क्या होता है, ए प्लस बी मतलब A C plus B C, और ए माइनस बी मतलब A C minus B C, ठीक है। A C minus B C हमें पता है और A C plus B C ये आ जाएगा यहाँ पे सात का स्क्वायर उनचास, ठीक है। तो A C plus B C की वैल्यू कितनी आ जाएगी, उनचास आ जाएगी। अब A C plus B C की वैल्यू क्या आ गई मेरे पास, उनचास। देखो A C plus B C की वैल्यू क्या आ गई मेरे पास, उनचास, और A C minus B C की वैल्यू क्या है मेरे पास, एक है, ठीक है। अब इसको सोल्व कर लेंगे तो टू ए सी क्या आ गया मेरे पास, टू ए सी आ गया पचास, ए सी की वैल्यू क्या आ गई, ए सी की वैल्यू आ गई पचास बटे दो पच्चीस, ए सी की वैल्यू पच्चीस है। देखो ये छोटा सा राइट एंगल ट्रायंगल है, ये सात है, ये पच्चीस है, ये निकाल लेंगे पच्चीस का स्क्वायर माइनस सात का स्क्वायर, ठीक है। नहीं तो हमने साइन सी निकालना, हमने क्या करना है, ये ए है, ये बी है, ये सी है, साइन सी हो जाएगा सात बटे पच्चीस, ऑप्शन नंबर डी अपना सही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर बीस। क्वेश्चन नंबर बीस कहता है चार सौ मीटर की रेस है, A runs at a speed of sixteen metre per second, it gives B a start of पंद्रह metre and still beat him by दस सेकेंड, ठीक है। देखो 400 मीटर की रेस थी, 400 मीटर की रेस थी, ए ने कवर किया 16 में, तो ये आ गया 25 सेकंड में इसने कवर कर दिया, ठीक है। उसने क्या दिया, उसने बोला बी को तू 15 मीटर मेरे से आगे खड़ा हो जा, जा। तो 15 मीटर मतलब उसने कवर कितना करना था, 385 मीटर कवर करना, ठीक है। इसने 25 सेकंड में करा और उसको 10 सेकंड से हरा भी दिया, तो इसमें 10 ऐड कर देंगे, मतलब 35 सेकंड। उसने कितने में किया होगा, 35 सेकंड में, तो 385 मीटर कितने में किया उसने, 35 सेकंड में किया, तो 35 एकम 35, 35 एकम 35, 11 मीटर पर सेकंड हमारा सही आंसर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कहता है, क्या कहता है क्वेश्चन नंबर 21? 21 कहता है sine theta plus cos theta है रूट पाँच साइन नाइन्टी माइनस थीटा। देखो साइन नाइन्टी माइनस थीटा क्या हो जाएगा, कोस थीटा, तो sine theta plus cos theta, इसकी वैल्यू क्या आ गई मेरे पास, इसकी वैल्यू आ गई मेरे पास रूट पाँच का कोस थीटा, ठीक है। वैल्यू क्या आ गई, रूट पाँच का कोस थीटा। अब इसको डिवाइड कर देते हैं, ये आ जाएगा sine theta plus cos theta. Cos theta को अगर मैं नीचे ले आऊँगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, इधर आके रूट पाँच हो जाएगा, ठीक है। Sine theta upon cos theta क्या होता है मेरे पास, टेन थीटा, और cos theta upon cos theta क्या हो जाएगा, वन। इनको अलग अलग कर लिया तो मेरे पास आ गया रूट पाँच। टेन थीटा की वैल्यू मेरे पास क्या आ जाएगी, रूट पाँच माइनस एक, ये किसके बराबर आ जाएगा, टेन थीटा के पास। हमें बताना है कोट थीटा, कोट थीटा मतलब इसका उल्टा कर दीजिए, ठीक है। तो कोट थीटा क्या होता है, वन बाय टेन थीटा, मतलब one upon one upon root five minus one, rationalise कर दो, root five plus one upon root five plus one. तो ऊपर आ गया अपने पास रूट पाँच प्लस एक, नीचे क्या आ गया A plus B A minus B, मतलब A square minus B square, root पाँच का स्क्वायर पाँच, एक का स्क्वायर एक, पाँच माइनस एक चार, तो रूट पाँच प्लस एक बटे चार हमारे पास सही उत्तर आ जाएगा। उसके बाद कहता है the total production of company A in 2016 and 2019 together. A वाला है नीले वाला, तो इसकी कितनी है यहाँ पे पचास, सॉरी 2016 में, 2016 में कितनी है 40 और 2019 में कितनी है, 2019 में 60, तो 40 और 60 होगी अपने पास 100, ठीक है। उसके बाद है is what percentage of total production of company C in 2017 and 18 together. C है हमारा ये वाला, तो 18 में और 17 में, 18 में कितनी है 60 और 17 में कितनी है 60, 60 60 कितनी है 120। हमें क्या बताना है 100, किसका 120 का कितना परसेंट है गुणा में 100, बीस छिका एक सौ बीस, बीस पंजे सौ, ये आ गया दो तिया छः, दो पंजे दस और जीरो, पाँच पाँच पच्चीस, ढाई सौ बटे तीन कितना होता है अट्ठासी पॉइंट तैंतीस, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 23 कहता है the total number of workers working in all factories, जोड़ दीजिए भाई साहब, आठ और सात पंद्रह, डेढ़ सौ, एक सौ अस्सी, दो सौ पाँच और ये दो सौ बीस। ठीक है, कैलकुलेशन फास्ट रखना बस ऐसे पेपर में तो। उसके बाद आता है A B C D share करते हैं एक प्रॉपर्टी जिसका वर्थ है इतना। देखो प्लॉट मेथड से कर देंगे फटाफट, ए बी और सी डी। ए का दे रखा है एक रेशो दो, फिर दे रखा है तीन रेशो चार, फिर दे रखा है पाँच रेशो छः। ये खाली है तो दो, ये खाली है तो दो, ये खाली है तो चार, इसके आगे खाली है तीन, ये पाँच, ये पाँच। सोल्व कर दो फटाफट। पाँच तीय पंद्रह, एक आ गया पंद्रह, गुणा कर दो पाँच दूनी दस, दस तिया तीस, बी का आ गया तीस, पाँच चौक बीस, बीस दूनी चालीस, ठीक है, और ये चार दूनी आठ, आठ छः अड़तालीस। ये आ गया A B C D. Share of C निकालना, सारों को ऐड करके इसके बराबर रख दो और चालीस की वैल्यू निकाल दो, ठीक है। उसके बाद है अपना आज का आखिरी क्वेश्चन। आखिरी क्वेश्चन कहता है cosec theta minus cot theta की वैल्यू है एक बटे चार, ठीक है। Cosec theta minus cot theta की वैल्यू क्या है, एक बटे चार। देखो दो मेथड बता देता हूँ, एक होता है हमारा cosec theta minus cot theta, अगर इसकी वैल्यू आपको एक बटे चार दे रखी है तो आपके पास क्या आ जाएगा, cosec theta plus cot theta. Cosec theta plus cot theta इसका उल्टा हो जाता है, हमारे पास आ जाता है चार, ठीक है। हमने टेन थीटा निकालना है तो इसको घटाएंगे, ठीक है, ये कैंसिल आउट, ये आ गया टू कोट थीटा, वो भी माइनस का, ये बराबर आ गया एक बटे चार माइनस चार, तो माइनस का पंद्रह बटे चार, माइनस से माइनस चला गया, ये आ गया माइनस का पंद्रह बटे आठ, कोट थीटा की वैल्यू आ गई पंद्रह बटे आठ, टेन थीटा क्या होता है इसका उल्टा, तो आठ बटे पंद्रह, ठीक है। ये क्यों आया, क्योंकि फॉर्मूला होता है cosec square theta minus cot square theta is equal to one. देखो समझा देता हूँ ये क्या होता है, ये हमारे पास फॉर्मूला होता है बच्चों cosec theta minus cot theta, cosec square theta minus cot square theta की वैल्यू क्या होती है वन। ये हो गया ए स्क्वायर माइनस बी, ये हो गया A square, sorry A square minus B square, तो ये होता है ए माइनस बी, ठीक है, इंटू ए प्लस बी, तो ये आ जाएगा cosec theta plus cot theta. और इसकी वैल्यू किसके बराबर है, एक के बराबर है, तो ये निकालेंगे तो ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, ठीक है। ठीक है बच्चों, आज का पेपर थोड़ा लेंथी था इसलिए वीडियो थोड़ी लंबी रही। अगर किसी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो हमारे TELEGRAM CHANNEL पे आप आराम से पूछ सकते हैं। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।